सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Future Group के बारे में। देखिए, थोड़ी पोजीशन अच्छी नहीं है Future Group की, क्योंकि अब यहां पर केस कंटिन्यू रहेगा, जिसके लिए अमेजन ने कहा है कि नेगोशिएशन नहीं हो पाई है सही तरह से और हम आगे यहां से इसको केस लेकर बढ़ना चाहते हैं। तो Future Group stocks might fall, जैसा हमने आपको कल भी बताया था, और ऐसा ही हुआ। आज भी स्टॉक करीब 1 से 2% की रेंज में गिरे हुए हैं। एनसीएलएटी और सीसीआई, अगर इनका क्विक रिजल्ट आता है तभी ये इसके लिए पॉजिटिव न्यूज हो सकती है, अदरवाइज अभी यहां पर डाउन हिल का ही पाथ रहेगा। इसका मतलब Stock market में ये अपर लिमिट बहुत कम रहेगी अब इसके ऊपर जाने की, और नीचे की तरफ को कंसोलिडेशन ज्यादा होता रहेगा। टाइम करेक्शन होगा, इस बात का ध्यान रखिए, क्योंकि अब कोर्ट केस चल रहा है तो ना ज्यादा जल्दी रिजल्ट आएगा और ना ही ज्यादा जल्दी जल्दी ये ऊपर जाएगा। तो I hope that point is clear to you guys. यहां पर देखिए, जो के एस लीगल एंड एसोसिएट हैं, एक लॉयर फर्म है इंडिया की, बहुत रिस्पेक्टेड, उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताया है करंट सागा जो चल रहा है और कोर्ट में जो सिचुएशन हुई है। The situation is deteriorating and the two titans engaged in such a fiery conflict present a dismal image. देखिए, दो बड़े जब दिग्गज लोग इस तरह की लड़ाई करते हैं कि हम सिविल पेनल्टी करेंगे तुम्हारे खिलाफ में, या फिर एक दूसरे के एसेट्स को इस तरह से टेक ओवर किया जाता है, तो वो थोड़ा अच्छी पोजीशन नहीं है। सोनम, हम यहां पर कोट कर रहे हैं, सोनम चंदवानी जी ने, ये एक प्रिंट मीडिया में न्यूज आई है, मैनेजिंग पार्टनर है इस फर्म की। उनके हिसाब से यहां पर ये फाइट अभी कुछ टाइम और चलेगी और Amazon will fight till the end. Amazon seems willing to fight to the bitter end. It will be interested to see how Amazon handle this issue now. क्योंकि देखिए इश्यू क्या है, रिलायंस ऑलरेडी 60% से ज्यादा स्टोर्स को टेक ओवर कर चुका है और वो एक तरह से लीगली करेक्ट भी है उसके रेफरेंस में, चाहे वो एथिकल हो या ना हो, बट लीगल प्रोसेस उन्होंने वही किया है जो system, Indian system penal code के अकॉर्डिंगली फॉलो किया जा सकता है। तो यहां पर न्यूज और प्रिंट मीडिया में अकॉर्डिंगली यहां पर प्रिंट हुआ है कि अमेजन ऑन थर्सडे जो उन्होंने लिखा है, पुट अ पब्लिक नोटिस, और उन्होंने कहा है कि Future Retail and its promoter of committing fraud, और वो सिविल एंड क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन के तहत रहेंगे। इसके चलते हुए one of the independent director mister Rahul ji, उन्होंने रिजाइन भी कर दिया है 14 तारीख को, उससे पहले ही उन्होंने इसको रिजाइन कर दिया था। यहां पर reserve the right to civil and criminal legal resource against Future Retail and its promoter for transferring of its retail asset to Reliance in a clandestine manner, जो कि एक यहां पर कह रहे हैं सही तरह से कानून को फॉलो नहीं किया गया। जब सुप्रीम कोर्ट की डिस्कशन चल रहा था उस टाइम पर उन्होंने ये लीज ट्रांसफर की। जब सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट ने कहा था स्टेटस को मेंटेन रखना है, तब उन्होंने ये लीज ट्रांसफर कर दी थी। तो ये अच्छी बात नहीं है उस हिसाब से उनके पॉइंट ऑफ व्यू देखा जाए तो। देखिए मार्च सिक्सटीन्थ को हमने फर्दर बाय किया है फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन। जैसे आपको जीटीटी ऑर्डर बने हुए दिखाई दिए थे, वो हम ऑलरेडी इसको बाय कर चुके हैं, ऑटोमेटिकली ट्रिगर हो चुके हैं। वो दो ऑर्डर हमारे पास फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन के आ चुके हैं क्योंकि वो प्राइस तीन परसेंट के आसपास गिर चुका था। तो यहां पर हमारे पेड मेंबर्स ने ऑलरेडी हमने लाइव में उनको बता दिया था। ये वीडियो आपको मार्केट बंद होने के बाद मिलेगा, इस बात की क्षमा चाहते हैं, इसीलिए पेड मेंबरशिप चाहें आपको लेटेस्ट ट्रांजैक्शंस के लिए तो हमारे पेड मेंबर बन सकते हैं। देखिए ये हमारा करंटली करीब करीब ये सुबह दस बजे के आसपास पहला ऑर्डर ट्रिगर हो गया था जो फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन का छियालीस का, और फिर दोपहर के बाद ये पैंतालीस का ऑर्डर भी ट्रिगर हो चुका है। उसका स्क्रीनशॉट हमारी टीम आपको अगले वीडियो में बना देगी। ये दो ऑर्डर जो हमने ट्रिगर करने थे छियालीस के ऊपर वो ट्रिगर हो चुका है, पैंतालीस वाला भी हमारा ट्रिगर हो चुका है वहां पर उस टाइम पर जब ट्रिगर हुआ था। ये, ये दोपहर का स्क्रीनशॉट है, अर्ली मॉर्निंग का दस बजे के आसपास। तो सुबह दस बजे और फिर दूसरा दोपहर को यहाँ पर दो ऑर्डर हमारे पास आ चुके हैं ऑलरेडी फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन के। और हमारा व्यू कल भी मार्केट थोड़ा सा नीचे को झुकान रहेगा और हमारा कैश है डेप्यूटेड, और हम और फर्दर जीटीडी ऑर्डर इसमें डालने की कोशिश करेंगे आज रात को, बेस्ड ऑन द सिचुएशन कैसी होती है, और हम वो अपने पेड मेंबर्स को during the market hours already बता चुके होंगे। देखिए अगर यहां पर देखा जाए रिलायंस ऑलरेडी पचास परसेंट से ज्यादा स्टेक को ओवरटेक कर चुका है, उनकी पोजीशन स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग है और इस क्वार्टर में रेवेन्यू बीस परसेंट के आसपास गिर जाएगा, अगले क्वार्टर में और भी खराब सिचुएशन होगी। तो करंटली जब तक ये डील नहीं होती, अब Future Group का स्टॉक का रेवेन्यू कम होने की वजह से फ्यूचर आउटलुक बहुत ही ब्लीक लग रहा है currently, unless until this deal go through. Expectation की अगर बात करें तो बेस्ट केस सिनेरियो अप्रैल थर्टी तक ये डील कंप्लीट हो जाए, वो सबसे अच्छी बात मानी जाएगी। वर्स्ट केस सिनेरियो सितंबर थर्टी या फर्स्ट तक ये डील कंप्लीट हो। और इसके अलावा अगर मिडिल सिचुएशन देखी जाए, एनसीएलटी और सीसीआई यहां पर कुछ इंटरवीन करे ताकि जो ये स्टोर्स बंद हो रहे हैं उनका कुछ काम किया जाए, तो ये इस डील के लिए थोड़ा सहायता होगा। यहां पर हमारी रिकमेंडेशन जैसा हमने आपको शुरू में बताया, वी हैव ऑर्डर्स प्लेस्ड। और देखिए आज अभी यहाँ पर Future Retail का ट्रिगर नहीं हुआ है क्योंकि Future Retail का अभी तक पोजीशन नहीं बन पाया है, वो लो, उतना लो नहीं बना पाया जहां हमारे ऑर्डर डले हुए हैं। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो रिलायंस ने आज अच्छी कमबैक दिखाया है, चौबीस सौ के आसपास रिलायंस ट्रेड कर रहा है। फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन पिछले आठ दिन, पिछले पांच दिनों से कंटिन्यूअसली गिर रहा है, सत्ता छप्पन से गिरकर ये पैंतालीस के आसपास आ गया है आज यहाँ पर। तो काफी इसमें हमारी होल्डिंग भी काफी अच्छी है और ये अब हमारे भाव से नीचे आ चुका है ऑन एवरेज। तो नॉट टू वरी, ये हमारा लॉन्ग टर्म का निवेश है। पाँच परसेंट का नियम हमेशा फॉलो कीजिएगा। चाहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप nifty के फ्यूचर और ऑप्शन की ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो हमें मेल ड्रॉप कीजिएगा, पेड मेंबर बन जाइए। Please consult financial adviser, training के लिए मेल ड्रॉप कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।